स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल अपने यूट्यूब परिवार इन्फोपूर में दोस्तों आज किया है वीडियो आपके लिए बहुती खाश है बहुती महत्यपूर है क्योंकि इस वीडियो में हम माडल पेपर और किस तरीके के प्रश्ण पत्राब के प अबीजी के हैं तो पेपर के प्रश्ण में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं है बर बदलाव है तो नंबर आप क्वेश्चन्स आपको कितने अटेम्ट करने हैं कितने नहीं करने हैं घंड कहने का मतलब सेक्शन ए इसे बोलते हैं हम सेक्शन ए में क्या होगा कि जितने ही प्रश्न होते हैं आपको सब करना क्या होता है अगर इसमें 10 आते हैं आपके बीएभीक कामभलों तो आपको सब करना होगा और यहाँ पर कुछ घटत्री ही रहे होती है तो अगर कहने का मतलब है तस तस अलए बार रहां संभावना है पूरी को पांचों को basketball करना होगा खंड में उसके बाद कहने का मतलब सेक्षन बी में पहले पांच प्रस्ण होते थे और इसको उत्तर देना होता था आपको 200 सब्दों में और 200 सब्दों में आपको उत्तर देना होता था अब आपको पांच में से राहत देते हुई तीन प्रस्ण के ही उत्तर देने है। अगर मैं बात करूं। सेक्षण सेलीच जी कि, सेक्षण सी, में क्या होगा कि 500 सब्दों में आपको इतर दिना होता था। और 5 प्रसन आते थे और उतको सिर्फ 2 प्रसन तो इस भार क्या होगा कि सिर्फ आपको इस प्रसन तो कहने का मतलब है जो सब्सक्राइब करेंगे इसके बारे में हम वीडियो कल आपको प्रोवाइट कराएंगे इस चैनल के माध्यम से जिस पर आपने अपना विश्वास अभीत तक जताया है और बीएड वाले खासकर बीएड फ्रस सेमेस्टर वाले हमसे जितना अधिक सधे अपने भाईयों को जोड़ सकें जितने अधिक छात चात्राइं जोड़ेंगी उनके हित में होगा यूंकि इस विसल बीएड के लिए आप लोग बिसेयर धान ये दीजिएगा अगर छोटा प्रसन है खंड ए में तो उसमें बहुत लोग क्या करते हैं कि दो दो पेस तिन तीन पेस लिखने लगते हैं तो समय इन्वेस्ट हो जाएगा आपको समय वेस्ट नहीं आपको समय इन्वेस्ट करना है तो पचास दिय लेकिन आप जितना अथेंटिक देते हैं आपको कमस कम हेडिंग्स याद रहें चाहिए और जो लोग को अभी तो कुछ नहीं पढ़े हैं अभी तो उन्हें दर्सन भी नहीं किया है सिरीज का या बुक्स का तो हम उनके लिए सुसल क्लासे चलाएंगे कल से माडल पेपर औ और बताएंगे आप लोग टाइम मनेजमेंट कैसे करेंगे क्योंकि पहले बीपर होताता तीन घंटे का अब होगा डेड़े घंटे का नंबर आप कोजिशन की संक्षा घटी ज़रूर है लेकिन आप अपने रणनेतियू पर अगर बरकरार रहेंगे तो यह अब अच्छा म मांक्स होगा वही आपका प्रेटिकल भी निर्धारित करेगा तो कहने का मदलब है इस बार अच्छा मांक्स लाना एक चुनोती होगा और सिलेबस में कोई कटाओ नहीं है क्योंकि अगर लागडाउन लगा था तो तो सासन को प्रसासन करना चाहिए था प्रच्छन इंतरक लेकिन इस प्रादूर को अपने ध्यान में रखिए क्योंकि अभी तक जितने भी इस्टुरेंट परिक्षा दियें तिन घंटे की दियें चाहाई स्कूल में चाहाई इंटर में लेकिन पहली बार आप लोग घंटिया का पेपर देंगे और बहुत लोग क्या करते हैं कि एक घंटे लगा देते हैं अगर आप अगर वह दो नंबर का क्वेश्चन है तो आप अगर प्येश भर देंगे आपको पांच नंबर या दस नंबर नहीं देगा हो तो तो कहाने मतलब आपको सभी प्रसनों पर समचीत जो उचित सब्द हैं उन्हीं का प्रियों करना है फ आपको पसंद आई होगी और आपका जो चारो पेपर है हम इसका भी आपको अध्यान कराएंगे और जो में में टापिक होते हैं खास कर जैसे की असेस्मेंट फार लर्निन आपका जो पेपर होता है फूर्थ पेपर उसमें मापको जो मैथेमेटिक्स का पार्ट होता है जैसे की आपका मीडियन मोड जो निकालना होता है उसके बार इम आपको हम बताएंगे और आप अधिक सधिक मार्च गिन करें कि हमारा पूरे पचास पॉजिशन के स्रीज होंगे और आप दस दिन अगर दे देंगे तो मेरा पूरा विश्वास है कि उसके